नमस्ते सभी को। इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर किसी ने आपको WhatsApp पे कोई इमेज या video भेजा है और वही इमेज या video आपको अपने लैपटॉप पे डाउनलोड करना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं। पहले हम आपका फ़ोन का WhatsApp आपके लैपटॉप में डालेंगे। वो करने के लिए आप कोई भी सर्च का ब्राउज़र ओपन करेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे क्रोम ओपन किया है और मैं सर्च बार में WhatsApp web टाइप करूंगी और मैं एंटर कर दूंगी। यह आप गूगल पे सर्च करके भी कर सकते हैं। यहाँ पे अब मैंने सर्च कर लिया है और मेरा फर्स्ट जो लिंक है वो WhatsApp web का लिंक है। मैं उसके ऊपर क्लिक करूंगी और यहाँ पे थोड़ा सा लोड होकर ऐसा एक पेज आएगा। अब यहाँ पे आपको एक क्यूआर कोड दिख रहा है। यह क्यूआर कोड आपको अपने फ़ोन से स्कैन करना है। तो पहले अब फिर मैं मेरे मोबाइल के WhatsApp पे जाऊंगी और टॉप राइट कॉर्नर में ये तीन डॉट का आइकन पे क्लिक करूंगी। फिर आपको ये सारे ऑप्शंस आएंगे। आप WhatsApp web के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर आप टॉप राइट कॉर्नर में ये ऐड का साइन पे क्लिक करेंगे और अब आप क्यूआर कोड यहाँ पे स्कैन कर सकते हैं। तो अब आप आपके व्हाट लैपटॉप में जो क्यूआर कोड है वह खोल खोल के स्कैन करेंगे। अब मैंने मेरा लैपटॉप खोल दिया है और यहाँ पे सामने ये लैपटॉप का क्यूआर कोड है और ये है मोबाइल में जहाँ पे मुझे क्यूआर कोड स्कैन करना है। तो मैं पहले मेरे मोबाइल को इस तरह से क्यूआर कोड में लेके आऊँगी और फिर थोड़ा लोड होके मेरा मोबाइल का WhatsApp इस लैपटॉप में इस तरह आ जाएगा। अब मैं जो भी चैट खोलूंगी उसमें से उसमें से कोई भी video या photo लेकर अपने लैपटॉप में डाउनलोड कर सकती हूँ।